Hello childrens, our chapter is 9, class 8th Hindi medium, which name is Kalpana the star, Kalpana एक तारा। तो आइए स्टार्ट करते हैं chapter. Kalpana Chawla the first Indian women aeronaut. Kalpana Chawla जो कि एक क्या थी, एक महिला थी, भारतीय महिला थी जो कि अंतरिक्ष यात्री थी। Was bold enough to make her career in aeronautics. उन्होंने अपना काफ़ी वर्चस्व बना रखा था एरोनॉटिक्स में, मतलब कि अंतरिक्ष यात्रियों में। She was a source of inspiration to her friends and colleague. वो हमारे मित्रों और हमारे सहपाठियों के बीच एक प्रेरणा का स्रोत हैं। She is a role model for many Indian young Indian women. और यंग इंडियन वुमेनों के लिए एक रोल मॉडल के रूप में क्या होती हैं, जानी जाती हैं। This is an imaginary interview conducted in her own school. और यहाँ पे एक क्या किया गया है, एक इमेजनरी मतलब कि काल्पनिक इंटरव्यू कंडक्टेड किया गया है स्कूल में, ठीक है ना। तो आइए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कि किस टाइप से अपनी कल्पना चावला वर्णन करती हैं अपने करियर का और किस टाइप से बच्चे उनसे क्वेश्चन पूछते हैं। तो childrens, good morning madam, we are from Tagore school Karnal. We would like to ask you a few question before you leave for your space mission. तो बच्चे पहुँचते हैं और उनको नमस्कार करते हैं और कहते हैं कि हम टैगोर स्कूल से के करनाल से आए हैं, हम आपसे कुछ क्वेश्चन क्या करना चाहते हैं, मतलब मतलब क्वेश्चन करना चाहते हैं आपके मिशन के छोड़ने से पहले। तो कल्पना कहती हैं good morning, please make yourself comfortable. पहले क्या हो जाओ आप सब कंफर्टेबल, मतलब आरामदायक हो जाओ। रोहन कहता है please tell us about your childhood. तो कृपया करके आप अपने चाइल्डहुड के बारे में थोड़ा कुछ बताइए। कल्पना कहती हैं वेल अच्छा, I was born on first July 1961 in Karnal. मेरा जो जन्म हुआ था वो एक जुलाई को 1961 में करनाल हरियाणा में है। कहाँ पे है? हरियाणा में है। I had always dreamed about flying when I was a child. जब मैं बहुत छोटी थी तो मेरी बचपन से ही बड़ी उड़ने की बड़ी मेरा सपना रहा है, मतलब वास्तव में in fact I thought of going farther than the pilots and wanted to become a astronaut at the age of thirteen. और मेरी सोच भी रही थी कि मैं फर्दर पायलट बनूं या फिर मैं बनना चाहती थी एस्ट्रोनॉट एट एज ऑफ थर्टीन, मतलब तेरह साल की उम्र में मैं क्या करना चाहती थी, एस्ट्रोनॉट या अंतरिक्ष यात्री बनना चाहती थी। कविता पूछती है कि do tell us more about yourself, क्या आप अपने बारे में कुछ बता सकती हैं? तो कल्पना कहती हैं हंसते हुए, लाफिंग, वेल अच्छा, I am a strict vegetarian, मैं बहुत ही है, मतलब कि बहुत ही कठोर वेजिटेरियन हूँ, मतलब कि शाकाहारी हूँ। I respect my teachers, और मैं अपने टीचर्स की रेस्पेक्ट करती हूँ। I like reading, मैं पढ़ना पसंद करती हूँ। Flying, hiking and bird watching, hiking करना और बर्ड वॉचिंग मतलब कि पक्षियों को उड़ते देखना मुझे अच्छा लगता है। असलम कहता है what course did you have to go through we become an astronaut, astronaut बनने के लिए आपने कौन सा कोर्स किया? तो कल्पना कहती हैं after passing high secondary examination from Tagore school, मैंने टैगोर स्कूल से अपना जो हाई सेकेंडरी एग्जाम होता है वो पास किया करनाल इन 1976 और join the Punjab engineer college Chandigarh. फिर मैंने क्या कर लिया, पंजाब इंजीनियरिंग कॉलेज ज्वाइन कर लिया Chandigarh for my bachelor's degree in aeronautical engineering in 1981। और जो मेरी एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग की जो डिग्री थी ना वो 1982 में क्या हो गई थी, कंप्लीट हो गई थी। I then moved on the University of Texas, फिर मैंने टेक्सास की यूनिवर्सिटी में मूव किया, मतलब गई मैं USA for my master degree in acro aerospace engineering in 1984। फिर टेक्सास में जो कि यूएसए में है, यूनाइटेड स्टेट अमेरिका में है, फिर वहाँ से मैंने मास्टर डिग्री करी अपनी और एरोस्केप इंजीनियरिंग कब की 1984 में। E earn my PhD in same subject from the University of Colorado, Colorado भी यूएसए में है, यूएसए इन 1988। फिर उन्होंने क्या किया, पीएचडी की साथ ही सेम सब्जेक्ट से, मतलब उसी सब्जेक्ट से एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग से, और कहाँ कौन से यूनिवर्सिटी से की उन्होंने, कोलोराडो, जो कि कहाँ पे है, यूनाइटेड स्टेट अमेरिका में भी है। जीतू पूछता है how did you join NASA, फिर आपने नासा को कैसे ज्वाइन किया? तो यहाँ पर नासा आया है। नासा एक अमेरिका की स्पेस एजेंसी है, जैसे कि हमारी क्या है, इसरो है, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, उसी सेमस नासा है जो कि अमेरिका की है। अमेरिका की है नासा, रूस की है कॉस्मोस, चीन की चंग, ऐसी कुछ है उसका नाम। तो ये नासा का फुल फॉर्म होता है national aeronautic aeronautical and space administration. फिर कल्पना कहती हैं कि that's an interesting story, ये बहुत ही मज़ेदार स्टोरी है। इनिशियली शुरुआत में I had join NASA, मैंने नासा ज्वाइन किया था as a research scientist in 1995 and work for them at the arms research centre. और मैंने वहाँ पे आर्म रिसर्च सेंटर में मतलब रिसर्च करने के लिए मैंने साइंटिस्टों के रिसर्च के लिए मैंने ये शुरुआत में नासा ज्वाइन किया था। बट then लेकिन इसके बाद inspired by pioneer Indian pilot, फिर ये पायनियर इंडियन पायलट थे जे आर डी टाटा, फिर उन्होंने मुझे इंस्पायर्ड किया, मैं इनसे इंस्पायर्ड हुई। I tried hard, मैंने बहुत मेहनत की and was ultimately selected for my first flight in 1966, ठीक है ना। और मेरा जो सिलेक्शन हो गया अल्टीमेटली वो मैं मेरी फर्स्ट फ्लाइट के लिए मेरा सिलेक्शन हो जाता है 1996 में। रोशन पूछता है, सॉरी रोहन पूछता है, how was your first space mission, मतलब आपका जो फर्स्ट स्पेस मिशन था वो किस टाइप का था, कैसा था। तो कल्पना कहती हैं I take off of my first space mission in the space shuttle Columbia on 19 November 1997। तो हमने जो हमारा जो फर्स्ट स्पेस मिशन था वो टेक ऑफ हुआ, कब हुआ था, 19 नवंबर में 1997 में हुआ था, ठीक है ना। जो हम जिससे गए थे, जब flight was called S T S eighty seven. I work with six member space crew Assam mission के लिए गए थे, specialist and prime robotic arm operator. I enjoy every moment of it. और हमने एवरी मोमेंट में यहाँ पे क्या किया, बहुत एंजॉय किया। असलम कहता है what are your further plans, अब आपका आगे का प्लान क्या है। कल्पना कहती हैं वेल अच्छा, my next mission will be in same space shuttle Columbia, the flight is called S T S one hundred seven. जो हमारा सेकंड वाला फ्लाइट होगा वो होगा S T S one hundred seven. I will take off on, और हम टेक ऑफ करेंगे on sixteen January two thousand three. It will be a mission dedicated to science and research. और ये जो डेडिकेटेड हुआ है ये साइंस एंड रिसर्च से डेडिकेट हुआ है। We hope, हम आशा करते हैं कि to perform a number of scientific experiment in space से हम क्या करेंगे, बहुत सारे मतलब वैज्ञानिक एक्सपेरिमेंट वहाँ से प्राप्त करेंगे। कविता कहती है thank you madam. कल्पना कहती है you you are welcome. फिर यहाँ पर रेड रेड कलर में एक लाइन दी हुई है, इसका बहुत ही महत्व रखता है हमारी ज़िंदगी में कि a man who is industrious is sure to success. एक आदमी जो कि मेहनती है वो पक्का है इसके सक्सेस ही होगा, ठीक है ना। जो अपनी लाइफ में बहुत मेहनत करता है वो हमेशा क्या हो जाता है, सफल हो जाता है। तो इसी के साथ जो हमारा चैप्टर है chapter nine class eighth Hindi medium complete हो जाती है इसकी रीडिंग। अब हमने इसकी नेक्स्ट लेक्चर एक्सरसाइज लेकर आएँगे तो उसमें हम इसके क्वेश्चन आंसर और अदर्स कुछ देखेंगे। Thank you, धन्यवाद, मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर।